नमस्कार मैं भिलाशा मैं गोपुलपुरा गाउं की और तो फीकर की तरफ अपने गार जा रही थी तो मैंने देखा रस्ते में यहां पर यह रामदेव जी के घोड़े ओट गाड़े ट्रेक्टर ट्रॉलिया यह रखी वी थी तो मैंने गाड़ी रोकी क्योंकि मुझे मेरा बच्पन याद आ गया मैं जब छोटी थी तो मेरे ममी बापा मुझे रूनी जा रामदेवरा लेकर जाया करते थे तो वहां पर यह घोड़े मैं अमेशा आपने खेलने के लिए लेकर आती थी और अभी भी मेरे घर पर आपको यह रामदेव जी घोड़ा देखने को मिल सक इस बच्चे अकर मूँ में भी ले लेते खेलते वे तो उनको नुक्सान नी होता और यहां पर जो आप यह देख सकते हैं चप्र सा लगाके परिवार रह रहा है यह नागोर के फिचामण के हैं और यहां पर यह पिकरी करने आएवे हैं यह दूर-दूर से आते हैं तो थे यही कैस कहूंगी कि आप जब रस्ते से घुजरे तो ऐसे यह दिखाई दें तो यहां रुको और यहां से कुछ खिलोना खरीदो क्योंकि इनकी आजीवी का इनी से चलती है तो हम बड़े बड़े शोरूम में जाते हैं महां पर हम महंगे महंगे खिलोने खरीद के लाते हैं उनसे बेटर है कि आपको यह सई दामों पर आपको देंगे तो इनका भी घरखर्च है वो आसानी से चलेगा और यह सारे ही एक तरीके से गोड़े हैं यह मतलब जैसे ग्राम तो राजस्तान की पहचान है यह सब ट्रेक्टर, ट्रॉली, एक्टीप और यह इदर आप देख सकते हैं गोड़े हैं और बहुत ही सुंदर से गोड़े बने में हैं कपड़े के गोड़े तो यह बहुत ही अच्छे लगते हैं इनके अंदर भी जो रो माटीरियल के तोर प पूराने कपड़े नहीं है तो बहुत अच्छी चीज है आप घर पे लेकर जाएं बच्चे खेलेंगे और मेरी तरह आप घर पे सजावच्ची बोड़े के लिए रख सकते हैं यह बहुत अच्छी चीज है प्राज दीक तो क्या बच्चा मूं में लेता है तो बिमार हो ज अर्खट जो है यह इसे ही चलता है इनका भीजारा तो बहीं उसे आप लिया करोंगे और यह यहीं रहते हैं पूरे दिंगर यहीं में इंका खाना रहना और यह दमान यहां पर लगा रखा है तो आप यहां से आएं तो नहीं सब्सक्तर में गुपुण दोगा है तो आप क्याज करे फंगे लोका झापा और यहां से छिए जिए वत्या इंकाप जाद वोग्द में रखा है विए जोंगे आप उरला है वहीं कि का रखा है क्या बदुड़ा है उर रहां तो आपक्पश्वारसस्टे बहीं जुप दोेश्बहार आफ बदूस्टे उर फिए